आज हम जिस माव बनाने की तकनीक की बात करने वाले हैं वो कई माईनों में अन्य मसीनों या पारंपरिक तरीकों से अलग है जैसे बिना इलेक्ट्रिसिटी के चलना पानी तथा इंधन की बज़त महतपूर्ण है यह प्लांट एक स्टीम रिसाइकल बॉयलर से चलता है जिसमें इंधन के रूप में लकरी, कोईला या एलपीजी इस्तमाल होता है इस बॉयलर में बार बार पानी चरहने की जरूरत नहीं होती है जिसके कारण 95% तक पानी की बज़त होती है साथ में 70% तक इंधन की विवचत होती है इसके इन्हें तकनीकी चमताओं के लिए भारत के पूर्वराष्ट पती स्री प्रनौ मुखरजी से सम्मान मिलना सबसे अहम है आईए देखते हैं प्लांट के कुछ अन्य एक्विप्मेंट्स को यह आउटोमेटिक कराहिया हैं जिसकी कैपेसिटी होती है साथ लिटर दूद को एक घंटे में माव बनाने की और इसमें फ्यूल की जो लागत आती है वो लगभग 24 केजी के आसपास रहती है मैकसिमूम सो लिटर दूद को प्रोसेस करने में जो की पारंपरिक तोर से या फिर अन्ने तरीकों से बनाने के मुकाबल में बहुत ज्यादा ही कम होता है हमारा संपर्क संख्या है 96080-404060 हमारा दूसरा नंबर है 746293-2224 अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले थैंक्स फॉर वाचिंग